मद्य पर्देश के धार जिले में होने वाले चोरी डकैते और लूट के घटनाओं पर अंकुष लगाने के लिए धार S.P. आदित्य पर ताप के निडेशन में चलाई जा रही मुहीम में पुलिस को लगातार सफलता मिल रही है तो वहीं बदमाजों में पुलिस की इस कारेवाही से हरकम मचा हुए है आपको बता दे कि धार क्राइम ब्रांश प्रभारी संतोष कुमार पांडे को मुखबीर से सूचना मिले की लूट तोड़ पोर और आगजनी जैसे जगन्य अपराद से फरार चार आरोपी अपराद करने की नियत से जा रही है मुखबीर की बात को गंभीरता से लेते हुए धार क्राइम ब्रांश और टांडा पुलिस ने संयुक्त कारेवाही की और चार आरोपियों को राजगर टांडा रोड काली देवी फाटा पर धर दबोचा जिसके पास से चोरी की मोटर साइकल भी जब्त की गई जिनके कीमत लगबग एक लाग पचास हजार बताई जा रही है पुलिस सभी शातिर बदमाशों को गिरफतार कर उनसे पूछताज करने में जूटी है धार एस्पे अधिते पर टाप ने और क्या कुछ कहा आईए आप भी सुनी क्राइम ब्रांश धार और टारणा पुलिस ने एक सभी कारवाई की उसमें चार लोगों को चेकिंग में अरेश किया गया है जिसमें एक करन पिता समरू, एच्छू पिता मगन, नानकिया पिता ठाकोर, सुरेश पिता धीरप सिंग इन लोगों को चेकिंग में ग्रफतार किया गया, इन से चार चोरी की मोटसाइकल बरामत की गई है उसके अलावा इन में दो करन और एच्छू जो हैं वो 25,000 के नामी है और उसमें ये लोग चार मामलों में फरार थे, पुराने अटकेती की त्यारी का मामला, टांडा थाने पे हमले का मामला, उसी समय टांडा में जो लूट हुई थी उसका मामला और एक अन्य अपराद में ये लोग एक जो बकरा वेपारी के साथ लूट हुई थी उसमें ये लोग फरार थे तो पुलिस द्वारा अच्छी करवाई करते हुए चार लोगों को अरेस्ट किया है और इन्हें गिरफ्तार करके जिल्ग जा जा रहा है ये लोग 25,000 के नामी थे करण और इच्छू करण पे 15,000 का इच्छू पे 10,000 का और इन लोगों के करण के तीन स्थाई वरंट भी है अभी इनसे जप्ती नहीं हुए है पुलिस अभी इन्वेस्टिकेट कर रही है इनसे पुष्टा जा रही है अन्ने मामलों का भी खुलासा संभागा है टिक कर हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद